दोस्तो हमारी इस दुनिया में हर समय कोई न कोई अजीबो गरीब गटनाएं गटती रहती है जिन में से कुछ गटनाएं तो नोर्मल होती है लेकिन वहीं कुछ गटनाएं ऐसी भी होती है जिन पर खुली आँखो से देखने पर भी विश्वास नहीं होता तो दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आपको दुनिया में गटने वाली कुछ ऐसी ही गटना है और कुछ ऐसी चीजे दिखाने वाले है जिनके बारे में आपने आज से पहले सायदी कभी सोचा होगा बस आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को इसकीप न करके अंत तक जरूर देखना क्योंकि लाश्ट में जो गटना हम आपको दिखाने वाले है उसे देखकर आप भी हैरान रह जाएंगे दोस्तों सबसे पहले जो वीडियो हम आपको दिखाने वाल है उसे देखकर आपके भी होस उड़ जाएंगे क्या आपने कभी एक कच्वे की खाल में साप को गुसेवे देखा है अगर नहीं तो एक बार जरा इस वीडियो को देखे जिसमें एक साप कच्वे का सिकार करने के लिए उसके पास गया लेकिन तभी चाला कच्वा अपनी खाल के अंदर गुस जाता है और जैसे ही सापने कच कच्वे का सिकार करने के लिए कच्वे की खाल के अंदर सर गुसाता है तब ही कच्वा साप के सर को काट लेता है जिसे साप को खुदी वहां से अपनी जान बचा कर भागना पड़ता है दोस्तों क्या आप जानते है कि पेड़ पानी को सोकने के साथ ही पानी को बाहर की तर पानी का लेवल बहुत ज़्यादा उपर आ जाता है जिससे जमीन में पानी को सोकने की कैपिसिटी ना के बराबर हो जाती है और इसी वज़े से यह पेड़ उस पानी को बाहर की तरफ एक फुवारी की तरफ फेकने लगता है आप दोस्तो हम आपको एक ऐसी प्राकरति गटन दिखाने वाले है जिसे देखकर आप भी हैरान रह जाएंगे दोस्तो आपने पोपुलर डेस्टिनेशन हवाई के बारे में तो सुना ही होगा लेकिन हवाई लावा की नदियों के लिए भी दुनिया भर में काफी फेमस है और जब यह लावा फटता है तो यह तकरीबन ए कैसा घर दिखाने वाले है जो बेहदी अनोका है दोस्तो यह घर सर्बिया में मोजूद है जो एक नदी के बीच में एक बड़े से पत्थर के उपर बनाया गया है जो देखने में बेहदी खूबसूरत लगता है और इस घर के कुछी किलोमेटर के दाएरे में आपको आपक उतरता है और इसे नीचे उतरने के लिए इस घर पर 130 फीट की सीडिया बनाई गई है दोस्तो अब हम बात करते है किलिप साइड राइड के बारे में वैसे वाटर पार्क में वाटर राइड करने का मजाई कुछ और होता है लेकिन इस राइड के सामने दुनिया की बाकी चड़ते है कि वह वहाँ से कूद कर अपनी मोत का अदबुद एक्सपिरियंस ले सके और दिल के कमजोड लोगों के लिए यह जंगा किसी नर्क से कम नहीं है दोस्तो जिन लोगों को एडवेंचर का सोंख है वीडियो का यह इससा केवल उन्हीं लोगों के लिए है दरसल दोस्तो दुनिया में एक ऐसी जंगा भी है जहां लोग सार्क मचली को पास से देखने के लिए उसके पास पानी की गहराई में जाते है दरसल उन्हें इस टील के एक पिंजरे में डाल कर पानी की गहराई में बेजा जाता है और इन लोगों को अंदर बेजने से पहले एक क को करते हैं दोस्तों आप हम आपको आपके बच्पन के एक ऐसे रहस्य के बारे में बताने वाले हैं जिसे सायद ही आप आज तक भी नहीं जानते होंगे दोस्तों आपने अपने बच्पन में आस्मान में एक ऐसी सपेद रंग की लाइन को बनते होए तो जरूर देखा होगा लेकिन बहुत कम लोगों को यह पता है कि यह अक्च्छल में होता क्या है अब जरा एक बार इसी नजारे को पास से देखे दरासल इसे कॉंट्रेल्स कहा जाता है और इस वीडियो में 33,000 फीट की उचाई पर जहाज अपने दोनों इंजन से कॉंट्रेल्स बना रहा है नीचे से देखने पर भले ही यह एक वाइट कलर की लाइन की तरह दिखाई देता है लेकिन पास से यह नजारा काफी आजचरिय जनक होता है अब दोस्तो लाश्ट में क्या आपको पता है कि प्लेन को भी वोसिंग की ज़रुरत पढ़ती है और प्लेन को आम तोर पर दो तरीकों से धोया जाता है जिसमें से एक तो प्रेसिंग वोसिंग होती है और दूसरी होती है वाटरलेस वोसिंग जिसमें प्लेयन को बिल्कुल एक सीसे की तरह चमका दिया जाता है दोस्तो आपको इन सभी अजीबो गरीब घटनाओ और अजीबो गरीब चीजों में से सबसे अजीबो और अनौकी चीज कौन सी लगी हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताए साथी वीडियो अगर पसंद आयो तो प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले क्योंकि हम इस चैनल पर इस तरह की इंट्रस्टिंग वीडियो लाते रहते हैं तो दोस्तो आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए हसते रहिए मुस्कुराते रहिए और अपना ख्याल रखे थैंक यू सो मच